Hello friends welcome back to my channel,so आज मैं आपको बतायों किए आप किस तरह आ बाल पेन की help से draw कर सकते हूँ मैं draw कर रहा हूँ hairs सो यहाँ पर आप देखरेहों मैं जिस तरह से draw करूँगा सिंपल में स्ट्रोक्स है वो apply करोँगा और जू है age की direction दिख रही है सेम उसी direction में मैं हेर की strokes को apply करूंगा आप देख रहे हो पहले मैं darker areas पे work कर रहा हूं darker areas पे work करने के लिए आपको ज़्यादा layers apply करने पड़ेंगी और अगर आपको all darkness चाहिए तो आप ज़्यादा pressure भी apply कर सकते हो और यहां पर आपको जो light areas दिखे रहे हुआ उसके इसर लिए आपको presures तसे उपतंप say और यह जो minister आप जो middle नेथे रही है है वहां प्रीन हो reading और आपको स्ब्सक्राइब अब जरूर आप वहरे वे confident तरीके से ढ्रॉख करनी है कि नियुक्त जब आप पेंच से ढ्रॉख करते हो तो मिश्टेक्स को आप Erase नहीं कर सकते हैं उन्हें आप है जुरूर कर सकते हो सपोज आप ने हां कोई कोई mistake कर दी कलगत लैंड ड्रॉख कर दी तो उसके लिए आप जो surrounding अगर उसे डार्क कर दोगे तो आपकी वो जो मिश्टेक वो काफी लाइट हो जाएगी और आप नजर नहीं आएगी तो इस तरह से आप में मिश्टेक को हैड भी कर सकते हो आप देखो मैं पार्ट बाई पार्ट वर्क कर रहा हूं हो जब भी आप हैरस पे अ यह ट्रॉप करते हो जो हाँ को पार्ट बाई ख्ट करते ना चाहिए ≅फप एक एक पार्ट को ड्रॉप करना चाहिए ≅ного और मैं उसे complete करने के बाद फिर middle वारे areas पर work करूँगा और फिर finally right वाल एरिया पर इसी तरह से आपको draw करना है और आप सोचोगे कि यह pen कौन सा है तो मैं pen जो यूज़ कर रहा हूँ वो है big brick crystal fine यह fine pen है इसकी और एक तू वराइटी जाती है जिसमें आपको जो पॉल है इसकी डाइमेंशन यहां पर आपको point eight है तो आपको एक तू वराइटी जहां पर आपको एक mm का बॉल मिलेगा और जो लाइन से इससे fine draw हो रही है और उनसे जरह मोटी है इस ट्रौ होगी तो एक तो वराइटी से आप चेक कर सकते हो बिक कंपनी का यह और आप नॉर्मल पेंसे भी ड्रौ कर सकते हो काफी अच्छा वह वर्क करते हैं लाइक जो दो तीन रुपए के लिए फेक उपेंस होते हैं सो उनसी भी आपको काफी अच्छ रिजल्ट मि पेपर पहारा है और आपको पेपर भी रखना है जिससे आप उस इंक को क्लीन कर सकते हो जैसी कि मैंने अपने हैंड के नीचे रखा है सो आप देख रहों कि मैं किस तरह से वर्क कर रहा हूं हाइट आपको विजिबल हो रही होंगी लेफ्ट साइट में और जो टार्क एरि करते जाना और अपनी जो स्केच है जो आप ड्रॉव कर रहे हो उसे कम्प्लीटली बैलेंस तरीके से टोन को काफी बैलेंस करते नहीं तो इसी तरह से आपको ड्रॉव करना है तो अभी मैंने सिर्फ लेफ्ट वाला एरिया कम्प्लीट किया है और चैनल को अपनी सब्सक्र कर दें और राइट वाले एरिया को मैंने ज़रा फास्ट कर दिया क्योंकि सेम जो टेक्निक्स है जो प्रॉसेस हो मैंने यूज किया है मैंने पार्ट वाई पार्ट स्प्लेट कर लिया हेर्स को और एक एक पार्ट को मैं शेट कर रहा हूं जो पेंसे हम शेडिंग करते हैं और जो पैंसल से शेडिंग करते हैं वह काफी डिफरेंट होती है क्योंकि पैंसल से एरेज भी कर लेते हैं उसे ब्लेंड भी कर लेते हैं बट पैंसे हम एरेज भी नहीं करते हैं और उसे ब्लेंड भी नहीं सकते हैं जो भी हम ब्लेंडिंग करते वो पेंड से ही करते शुब इसलिए काफी केरफुली आपको वर्क करना होता है मिस्टेक्स होने के बाद ए врay नहीं कर सकते हैं यह भी आपको ध्यान रखना है और अब देख क्यों कि हमारे जो हेर्स है जो मैं ट्रॉक करता हूं कि वो मैं किस तरह से ड्रॉ करता हूँ और इसकी और भी एपिसोड में अपलोड करूँगा पाट बई पाट जिसमें फेशिल शेडिंग करूँगा और उसमें मैं यूज करूँगा क्रॉश हैशिंग हैशिंग यह सारी टेकनिक्स में यूज करूँगा उसमें आप काफी कुछ सीख सकोगे वहां से भी और हैर्स में भी मैं यूज कर सकता था बट मैंने नॉर्मली हैर्स टॉप यह काफी टाइम स्पेंट करके अगर मैं क्विक वीडियो बनाता तो मैं काफी इसली क्रॉश हैशिंग यूज करके भी हैर्स को कम्पीट कर सकता था इसी तरह से हम ट्रॉप करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है इस वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और इसके और पार्ट्स भी आएंगे जल्द ही तो तिल द कर दो ेर बाद कर दो बाद कर दो तो